नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे प्रार्थना पत्र। प्रार्थना पत्र का विषय है अपने विद्यालय के प्राचार्य महोदय को एक प्रार्थना पत्र लिखिए जिसमें ऑनलाइन अध्यापन में आने वाली समस्या का वर्णन हो। ठीक है ना? यानी कि आपको अपने विद्यालय के प्राचार्य महोदय को एक प्रार्थना पत्र लिखना है जिसमें आपको ऑनलाइन अध्यापन का उल्लेख करना है कि आपको ऑनलाइन अध्यापन में क्या आ रही है, समस्या आ रही है। और दोस्तों, इस साल ये वाला प्रार्थना पत्र कोई ना कोई सी बोर्ड परीक्षाओं में या लोकल परीक्षाओं में अवश्य ही आएगा। ठीक है ना? तो इस पर आप ध्यान दीजिएगा। तो सबसे पहले जब आप प्राचार्य महोदय को लिखते हैं, मतलब अपने स्कूल को लिखते हैं, तो क्या आएगा? सेवा में। सेवा में के बाद क्या आएगा? अल्प विराम का चिन्ह यानी कॉमा का। फिर आपको यहाँ से लिखना है श्रीमान प्राचार्य महोदय। महोदय के बाद क्या लगेगा? कॉमा का निशान यानी कि अल्प विराम। फिर है शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय। शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय के मध्य क्या लगेगा? लाघव चिन्ह लगेगा। और विद्यालय के बाद क्या लगेगा? अल्प विराम का चिन्ह। फिर क्या लगेगा? फिर क्या आएगा? ब्यावरा मध्य प्रदेश विराम। ठीक है ना? यहाँ पे विराम का चिन्ह यानी कि एक पैराग्राफ आपका खत्म हो चुका है। फिर आपको लिखना है विषय। सेवा में की सीध में क्या लिखना है आपको? विषय। ऑनलाइन अध्यापन में आने वाली समस्या के बाबत। ठीक है ना? यानी कि आपको ऑनलाइन अध्यापन में समस्या आ रही है, इसके कारण आपने क्या लिखा है? प्रार्थना पत्र लिखा है। फिर सेवा में की सीध में क्या आएगा? महोदय। महोदय के बाद क्या लगेगा? अल्प विराम का चिन्ह। फिर आपको लिखना चालू करना है या के नीचे से। ठीक है ना? जैसे जिस प्रकार आपको दिख रहा है, मैंने लिख रखा है। उपयुक्त विषय में विनम्र निवेदन है कि कुछ बच्चे लिखकर आते हैं उपरोक्त विषय में, आपको उपरोक्त नहीं लिखना है, क्या लिखना है? उपयुक्त विषय में विनम्र निवेदन है कि विगत कुछ माहों से, मतलब कुछ महीनों से, विगत कुछ माहों से कोविड 19, मतलब एक बीमारी चल रही है जिसका नाम है कोरोना वायरस, है ना, ठीक है, कोविड 19 की वजह से हमारे विद्यालय में ऑनलाइन कक्षाओं का संचालन हो रहा है, परंतु इन कक्षाओं में कभी मोबाइल नेटवर्क की समस्या तो कभी कक्षाओं में रोशनी की समस्या, आवाज की समस्या से हमें दो दो हाथ होना पड़ता है। ये तो आ गया आपका विवरण जिसके कारण आप परेशान हैं, ठीक है ना। फिर आपका पैराग्राफ चेंज होगा।
तो कुछ बच्चे पैराग्राफ इधर से करते हैं, कुछ करते हैं इधर से, जबकि यहाँ से होता है पैराग्राफ चेंज, है ना? यानी सामने वालों को पता पड़ना चाहिए कि अगला पैराग्राफ यहाँ से है। अतः श्रीमान से निवेदन, अतः श्रीमान से विनम्र निवेदन है कि आप हमें इन समस्याओं से शीघ्र, अतिशीघ्र निजात दिलाएँगे, जिससे हमारे भावी भावी मतलब होता है आने वाले, भावी परीक्षा परिणाम पर कोई असर न पड़े। और फिर पैराग्राफ चेंज होगा, हम आपके आभारी रहेंगे। इसके बाद आएगा यहाँ पर धन्यवाद। धन्यवाद के बाद आएगा विस्मयादि बोधक का चिन्ह। फिर आएगी दिनांक। दिनांक पर कुछ बच्चे चंद्र बिंदु लगा देते हैं, जबकि सिर्फ़ क्या आती है, बिंदी आती है अनुस्वार की। तो दिनांक आपको हिंदी में ही लिखना है और कोविड 19 भी आपको हिंदी की संख्या में लिखना है, मतलब देवनागरी में। 26 बारह 2020 इस दिनांक के नीचे आपको यहाँ पर लिखना है। कुछ बच्चे दिनांक की सीध में लिखे आते हैं, जबकि दिनांक के नीचे क्या आएगा, आपके आज्ञाकारी शिष्य, क्योंकि यहाँ पे हमने हम लिखा है तो यहाँ पर क्या आएगा, आपके आज्ञाकारी शिष्य, क्योंकि ये समस्या एक बच्चे की नहीं है, पूरे कक्षा की समस्या है, ये कक्षा के बच्चों की समस्या है। कक्षा बारहवीं के समस्त छात्र छात्रा गण, कक्षा ग्यारहवीं के समस्त छात्र छात्रा गण, कक्षा दसवीं के समस्त छात्र छात्रा गण। यहाँ पर आपको टेंथ ट्वेल्थ, ठीक है, इस प्रकार नहीं लिखना है, आपको हिंदी में ही लिखना है। उम्मीद है आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, समझ में भी आया होगा। कमेंट्स करिएगा। धन्यवाद।